WhatsApp गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग WhatsApp Main Sent kiye huwe message को जो है ना डिलीट कैसे कर सकते हो। हो सकता है आप लोगों ने गलती से सेंड कर दिया वो मैसेज किसी को, या फिर हो सकता है आप लोगों ने गलत सेंड कर दिया तो आप लोग चाहते हो कि उसको डिलीट कर दो, तो वो कैसे कर सकते हो। ओके, तो सिंपली मैं एग्जांपल के तौर पे एक मैसेज भेजता हूँ मैं खुद को ही। ओके, ऐसे ही भेज देता हूँ मैं, ऐसे जी लिख के भेज देता हूँ और ये मैसेज मेरे को सेंड नहीं करना था और गलती से सेंड हो गया मेरे से। ओके, तो इसको डिलीट कैसे करें, तो सिंपली इसमें लॉन्ग प्रेस करना है, जो मैसेज को आपको डिलीट करना है उसको लॉन्ग प्रेस कीजिएगा। लॉन्ग प्रेस करने के बाद ऊपर जो देख रहे हो एक डिलीट का आइकॉन बना हुआ है डस्टबिन का, वहाँ पे आप लोग क्लिक करना है। वहाँ पे क्लिक करने के बाद delete for everyone, delete for me and cancel लिखा हुआ आ रहा था। तो ऑब्वियसली आपको अगर मतलब सामने वाले को नहीं देखना चाहिए वो मैसेज तो डिलीट फॉर एवरी वन करना है। अगर आप लोग खुद के लिए सिर्फ आपके चैट में नहीं दिखना चाहिए वो मैसेज तो डिलीट फॉर मी करना। ओके, तो हम लोग करेंगे डिलीट फॉर एवरी वन। तो डिलीट फॉर एवरी वन में करने से क्या होगा कि अब जो सामने आप लोगों ने मैसेज भेजा है वो उसको नहीं दिखेगा। अगर उसने देख लिया तो भैया भेजते ही देख लिया तो वो बात अलग है, लेकिन अगर आप लोग नहीं देखा तो यहाँ ऐसे डिलीट करोगे तो ये सामने वाले के चैट से भी डिलीट हो जाएगा और आपके चैट से भी डिलीट हो जाएगा। ओके, तो गाइस ऐसे आप लोग सेंड किए हुए मैसेज को जो है ना WhatsApp में डिलीट कर सकते हो। ओके, सो अगर वीडियो हेल्पफुल था तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियोस के लिए। Thank you.